नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. कुंभ राशि वालों, मार्च, अप्रैल, मई 2021 ये तीन महीने आपके जीवन में क्या कुछ बड़ा बदलाव लेकर आएंगे, आज हम आपसे यही साझा करेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। कुंभ राशि वालों, गुरु नीच राशि में है और चलिए शुरुआत करते हैं 2021 सबसे पहले मार्च के महीने की। तो मार्च के महीने में ग्रहों की चाल की बात करें तो सूर्य शुक्र आपके लग्न में विराजमान है, राहु मंगल आपके चौथे भाव में रहेंगे और चंद्रमा आपके अष्टम भाव में, केतु देव दसवें भाव में है, शनिदेव बुध गुरु आपके बारहवें भाव में बैठे हैं। अब ये जो मार्च का महीना है थोड़ी सी बेचैनी दे रहा है, सरदर्द की समस्या आपको परेशान कर सकती है। इस समय आपको लगेगा जैसे और मेहनत करना चाहिए ताकि और पैसे कमा सके। हालांकि एक खूबसूरत यात्रा के योग भी बनेंगे इस मार्च के महीने में। सामाजिक कार्यक्रम में अगर आप शिरकत करते हैं तो आपको खुशी कम परेशानी ज़्यादा अनुभव होगा। हालांकि मन में संतुष्टि का भाव रहेगा, लेकिन फिर भी यहाँ पर थोड़ा सा संभलना है क्योंकि कोई मिथ्या आरोप, झूठा आरोप लगने के योग हैं। हालांकि लव रिलेशनशिप में सफलता मिलेगी, यहाँ पर प्रेम बढ़ेगा, सुकून है। जो व्यवसायी हैं तरक्की कर ही जाएंगे। और मार्च के अंतिम समय में कोई शुभ समाचार आपके जीवन को एक नई दिशा दे सकता है। लेकिन अब जानते हैं विस्तार से कि मार्च 2021 क्या होगा आपका हाल। मार्च के महीने में आपकी जो प्रोफेशनल लाइफ है ना, करियर के लिहाज से बहुत ही अच्छा है, क्योंकि मन में नए नए आइडियाज़ आएंगे जो आपको उत्साह देगा, आगे बढ़ने के रास्ते देंगे। जो विद्यार्थी हैं, पढ़ाई आपके समझ से परे जाएगी, लेकिन चिंता ना करें, थोड़ा सा फोकस करें, गायत्री मंत्र पढ़ें, सब ठीक हो जाएगा। आपके हम कार्य क्षेत्र की बात करते हैं तो कुंभ वालों, दसम भाव का स्वामी राहु आपके चौथे घर में है। इसका मतलब है कि नए तरीके, नए आइडियाज़, नए तकनीक से आप काम करने की सोचेंगे। प्रॉपर्टी डीलिंग का व्यवसाय है, रियल इस्टेट वगैरह से जुड़े हैं तो फिर यहाँ पर आपको सफलता मिलेगी। चिकित्सा वगैरह के क्षेत्र के लिए भी समय अच्छा है। और चूँकि जो लोग जॉब करते हैं थोड़े संभल के भी रहना होगा, क्योंकि थोड़ी सी भी गलती बड़ी परेशानी बन सकती है। कंपटीशन बहुत है, अब यहाँ थोड़ा इंतजार करें अगर आप जॉब बदलना चाहते हैं तो। छल कपट बहुत सारे इस महीने में आपको सामना करना पड़ सकता है। केतु आपके दसम भाव में है तो काम संबंधित यात्राएँ भी होंगी, हालाँकि ये लाभ देगा। धन की बात करें तो ये वक्त बहुत खूबसूरत है, क्योंकि ग्यारहवें और दूसरे भाव के स्वामी देवगुरु आपके बारहवें भाव में शनिदेव के साथ। इसका मतलब क्या है ना कि आपका जो खर्च है आपके आमदनी से ज़्यादा होगा। अब नौवें भाव का जो स्वामी है पहले घर में है, इसका मतलब है कि भाग्य और किस्मत का साथ मिलेगा, संपत्ति प्रॉपर्टी का लाभ होगा। अगर आप विदेश से कोई काम करते हैं तो एक बेहतरीन वक्त है आपके व्यापार को आगे बढ़ाने के लिए। धैर्य रखें, धीरे-धीरे आप तरक्की करते चले जाएंगे, क्योंकि इनकम में वृद्धि ला रहा है ये महीना। स्वास्थ्य की बात करें तो शुरुआत में थोड़ा कमजोर है, क्योंकि आपके लग्न के स्वामी बारहवें भाव में बैठे हुए हैं शनिदेव, और यहाँ पर बुधदेव भी हैं, तो ऐसे में थोड़ी सी परेशानी है। थका थका महसूस कर सकते हैं, शरीर में आलस्य, पैरों की समस्या परेशान कर सकती है, थोड़ा सा पेट की समस्या भी आपको ध्यान देना चाहिए। तनाव से बाहर निकलिए, थोड़े से गुनगुनाइए, थोड़ा डांस कीजिए, थोड़ा मन बेहतर होगा। वैवाहिक जीवन की बात करते हैं। देखिए, शुरुआत में क्या है ना, आपके पांचवें घर के स्वामी बुध बारहवें भाव में घर में है, तो ऐसे में इस समय थोड़ी सी खुशियां भी हैं। बुध जब आपके लग्न में आएंगे तो खुशियां ज़्यादा मिलेगी, लेकिन थोड़ी दूरियां भी आपको इसके पहले दिखाएगा। पर धीरे धीरे जैसे ही लग्न में बुध आएंगे आपके रिश्ते में और मजबूती आएगी और खास बन जाएगा। अगर सिंगल हैं तो आपके लाइफ में कोई दस्तक दे सकता है या फिर आपका रिश्ता तय हो सकता है। शादीशुदा जीवन शुभ है, क्योंकि इस समय जीवन साथी के साथ किसी यात्रा पर भी जा सकते हैं। पारिवारिक जीवन की बात करें तो बहुत अच्छा नहीं कह सकते, क्योंकि यहाँ पर उतार चढ़ाव है। दूसरे घर का स्वामी देवगुरु आपके राशि के स्वामी के साथ बारहवें घर में है, इसका मतलब है कि यात्रा बनेगी, लंबी छुट्टी भी है। और चौथे घर का स्वामी शुक्र मार्च के महीने में शुरुआत में क्या है ना, आपके लग्न में है, तो ऐसे में यात्रा आपको खुशियां देगी, अपनों के साथ समय बिताएंगे। लेकिन चौथे घर पर मंगल और राहु है, इसका मतलब है घर परिवार में अपनों के साथ किसी बात को लेकर टकराव हो सकता है। आप चाहें ना चाहें कुछ अशांति आपको बेचैनी दे सकती है। आपके माता के स्वास्थ्य का थोड़ा सा निगेटिव प्रभाव है, तो यहाँ भी उनके स्वास्थ्य का ध्यान दें।
आपके घर में हालाँकि शांति बनाए रखिए, दोस्तों के साथ अच्छा वक्त गुजरेगा। क्या करें कि ये मार्च का महीना अच्छा हो जाए, सुकून दे, सुकून बढ़ा दे। एक तो विष्णु भगवान की आराधना करें। आप चाहें तो बृहस्पतिवार के दिन भगवान सूर्य को एक लोटा जल में एक चुटकी हल्दी डालकर अर्पित करें या रोज भी कर सकते हैं। और भगवान गणेश का नाम लेकर ही दिन की शुरुआत करें। शनिवार के दिन आपके घर में जो आपके सेवक हैं, सहायक हैं, नौकर हैं, उनको खाने पीने की वस्तु आप जरूर दें, ताकि उनका भी थोड़ा सा यहाँ पर शनिदेव का साथ मिलता रहे। तो चलिए अब जानते हैं जो कुंभ वाले हैं उनके लिए अप्रैल 2021 और मई आपके जीवन में क्या कुछ बदलाव लाने वाले हैं। देखिए कुंभ वालों, 2021 का जो ये अप्रैल का महीना है ना, ये बहुत सारे बदलाव लेकर आएगा, क्योंकि मार्च का महीना तो आपके लिए मिला जुला हुआ है। अब यहाँ पर देखिए जो अप्रैल के महीने पहले हम बात कर लेते हैं ग्रहों की चाल क्या कहती है। सूर्य, बुध, शुक्र आपके धन भाव में रहेंगे, राहु मंगल चौथे भाव में है, चंद्रमा केतु दसवें भाव में है, शनिदेव गुरु के साथ बारहवें भाव में है। भौतिक सुख सुविधाओं की प्राप्ति करवाने वाला महीना ये सिद्ध होगा। आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा, लेकिन दुश्मन भी आपके बहुत एक्टिव हैं तो आपको बहुत सावधान रहना होगा। धन के मामलों में लापरवाही आपको बड़े लॉस का कारण दिला सकता है, यानी कि लापरवाही के कारण हाथ से धन प्राप्ति के बड़े मौके जा सकते हैं। थोड़े से संभल पे जरूर जरूरत से ज़्यादा किसी पर भरोसा ना करें। हालाँकि ये जो अप्रैल का महीना है, इसके दूसरे सप्ताह में आप कोई बड़ा और महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं। खर्चे बढ़े हुए हैं, नए लोगों से संपर्क बढ़ेगा और उनसे लाभ भी होगा। अप्रैल के तीसरे सप्ताह में किसी अपने के साथ कहीं कोई विवाद ना हो जाए। जीवन में चुनौतियाँ हैं, संतान से जुड़ा हुआ कोई महत्वपूर्ण काम भी इस समय होगा, लेकिन अप्रैल महीने के अंतिम वक्त में कोई अनजाना व्यक्ति आपको धोखा दे सकता है, तो किसी पर भरोसा ना करें, ना किसी की बातों में आए और ना ही भावनाओं में बहकर कोई गलत फैसला लें, वरना आप बुरी तरह फंस जाइएगा। तो अप्रैल के महीने में भी आपको थोड़े संभल के रहना है। अब मई की बात करते हैं, तो देखिए मई के महीने में जो व्यवसायी है ना, उनको बहुत संभल के रहना है, किसी पर भरोसा नहीं करना है, जरूरत से ज़्यादा सामान को उधार ना दे। और पति पत्नी के रिश्तों में भी आपको गर्माहट लाए रखना होगा, क्योंकि छोटी छोटी बातों में तकरार हो जाना जैसी चीज़ें हो रही हैं। सर दर्द की समस्या वगैरह भी परेशान करेगी। हालाँकि कोई गुड न्यूज़ भी मिलेगी, ऐसा नहीं कि सब कुछ गड़बड़ होगा। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए ज़्यादा अच्छा वक्त रहेगा मई के महीने में, और क्योंकि आपके लिए कोई अच्छे रिजल्ट आना, आपको बहुत सारी खुशियाँ प्राप्त होना, ये सभी चीज़ें हैं।
अगर कोर्ट कचहरी जैसे मुकदमे की चीज़ों में आप फंसे हुए हैं तो फिर यहाँ पर आपके पक्ष में फैसले आएंगे। संपत्ति प्रॉपर्टी से जुड़ा हुआ कोई विवाद किसी के मध्यस्थता से हल हो जाएगा और लव रिलेशनशिप में सफलता मिलने के योग भी हैं। हालांकि बेवजह के खर्चों पर नियंत्रण रखिएगा, नहीं तो उधार लेने देने पड़ सकते हैं। चारों तरफ से धन आएगा कब? जब सूर्य राशि परिवर्तन करेंगे तब, यानी कि मई के महीने के उत्तरार्ध में चीजें एकदम से आपके अनुकूल होती नजर आएंगी। अपनों का साथ भी मिलेगा। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद।